दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में national means cum merit scholarship exam के लिए विज्ञान का एक महत्वपूर्ण चैप्टर लेकर आए हैं जिसका नाम है ध्वनि। प्यारे बच्चों, इस चैप्टर से हर वर्ष आपके प्रश्न पूछे गए हैं, तो आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे और हर प्रश्न को अच्छे से पढ़ते हुए चलेंगे तो ये गारंटी है कि इस चैप्टर से जो भी प्रश्न आएगा आपका छूटेगा नहीं। तो एक एक बूंद से घड़ा भर जाता है, वैसे एक एक क्वेश्चन को पढ़ के हम लोग जो है पेपर की तैयारी कर लेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, साथ में जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है और इम्पोर्टेंट प्रश्न है तो उसको नोट ज़रूर कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं, पहला प्रश्न बच्चों दिया गया है, ध्वनि के उस गुण को क्या कहते हैं जिसमें ध्वनि तीव्र या मंद सुनाई देती है? कंपन के आयाम, प्रबलता, आवर्तकाल या आयाम। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा प्रबलता होती है, इसके कारण हमें ध्वनि तीव्र या मंद सुनाई देती है। तो राइट आंसर आपका बच्चों हो गया बी ऑप्शन। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो है, ध्वनि किस कारण से उत्पन्न होती है? तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा कंपन के कारण जो है ध्वनि उत्पन्न होती है। इसका सी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, ध्वनि तरंग है अनुप्रस्थ तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग और अनुप्रस्थ तरंग, इनमें से कोई नहीं। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा जो ध्वनि तरंग होती हैं ये अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं, बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन है, कंपन करने वाली वस्तु द्वारा एक कंपन में लगे समय को क्या कहते हैं? कंपन करने वाली एक वस्तु द्वारा एक कंपन में लगे समय को कहते हैं, तो ये बच्चों हो जाएगा आवर्तकाल। ठीक, एक कंपन में कितना समय लगा है ये आवर्तकाल कहलाएगा। क्वेश्चन नंबर चार का फर्स्ट ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, कंपन करती हुई वस्तु का अधिकतम विस्थापन कहलाता है। आवर्तकाल, आयाम, आवृत्ति या प्रबलता। तो कंपन करती हुई वस्तु का अधिकतम जो विस्थापन है वो आयाम कहलाता है। बी ऑप्शन बच्चों सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः है, ध्वनि का वह कौन सा गुण है जिसके द्वारा हम यह जान पाते हैं कि ध्वनि मोटी है या पतली? तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा तारत्व। तारत्व वह गुण होता है जिसके कारण हम ध्वनि मोटी है या पतली जान पाते हैं। जैसे अगर आप मच्छर के भिनभिनाहट को सुनें तो उसका तारत्व अधिक होता है और इसीलिए वह आवाज़ क्या होती है, पतली होती है। जितने आवाज़ पतली होगी उतना ही उसका तारत्व अधिक होगा और जितनी मोटी आवाज़ होगी उसका तारत्व उतना ही कम होगा। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। जैसे शेर की दहाड़ में जो ध्वनि होती है उसका तारत्व कम होता है, इसलिए उसकी आवाज़ मोटी होती है।
20 कंपन प्रति सेकंड से कम आवृत्ति की ध्वनि तरंगों को क्या कहते हैं? तो 20 कंपन प्रति सेकंड से कम आवृत्ति वाली ध्वनि जो तरंगें होती हैं वो अपश्रव्य तरंगें कहलाती हैं। ए ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। आठ नंबर क्वेश्चन है, किस प्रकार की ध्वनि तरंगों को मनुष्य सुन सकता है? श्रव्य, अपश्रव्य, पराश्रव्य, इनमें से कोई नहीं। तो ये बच्चों हो जाती हैं श्रव्य तरंगें जिसको मनुष्य अपने कानों से सुन सकता है। क्वेश्चन नंबर नौ है, श्रव्यता परास किसे कहते हैं? बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक, बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक या बीस हर्ट्ज से कम। तो सही जवाब इसका बच्चों है ए ऑप्शन, बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज के मध्य जो ध्वनि होती है वो श्रव्यता परास के अंतर्गत आती है, अर्थात इसको मनुष्य सुन सकता है। क्वेश्चन नंबर दस है, प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या क्या कहलाती है? तो प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या जो है आवृत्ति कहलाती है। प्रति सेकंड का मतलब है एक सेकंड में किए गए कंपन क्या कहलाते हैं? तो आवृत्ति कहलाती है, इसको आप ध्यान रखेंगे। और एक सेकंड में कितने कंपन किए गए हैं ये आवृत्ति हो गई, और एक कंपन करने में कितना समय लगा है ये आवर्तकाल कहलाता है। तो दोनों चीज़ों को कंपैरिजन करके आप इसको याद करें। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, हाथी किस प्रकार की ध्वनि को भी सुन सकता है? पराश्रव्य, अपश्रव्य, श्रव्य, इनमें से कोई नहीं। तो अपश्रव्य तरंगों को हाथी सुन सकता है, जो बीस हर्ट्ज से कम होती हैं तरंगे उनको हाथी जो है सुन सकता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह, स्पष्ट ध्वनि सुनने के लिए स्रोत और परावर्तित तल की दूरी कम से कम होनी चाहिए। सोलह पॉइंट पाँच मीटर, सोलह मीटर, सोलह पॉइंट वन मीटर या फिर सत्रह पॉइंट पाँच मीटर। तो सही जवाब बच्चों है ए ऑप्शन, सोलह पॉइंट पाँच मीटर होनी चाहिए। तेरह नंबर क्वेश्चन है, प्रतिध्वनि में ध्वनि का परावर्तन कितनी बार होता है? एक बार, दो बार, बार बार या पांच बार। तो प्रतिध्वनि में ध्यान रखिएगा केवल एक बार ध्वनि का परावर्तन होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, ध्वनि की चाल किसमें सबसे कम होती है? तो सबसे कम जो ध्वनि की चाल होती है वो गैस में होती है। ठीक, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ध्वनि की चाल सर्वाधिक कम होती है या सबसे कम होती है तो गैस में होती है, सबसे ज़्यादा जो होती है वो ठोस में होती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, गूंज में ध्वनि का परावर्तन कितनी बार होता है? अब प्रतिध्वनि की बात अभी पूछा गया था, तो प्रतिध्वनि में जो परावर्तन होता है केवल एक बार होता है और गूंज में बार बार होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन।
सोलह नंबर प्रश्न है, ढोलक में ध्वनि उत्पन्न होती है रगड़ने से, फूंक मारने से, दो बार करने से या पांच बार करने से। तो इसका बच्चों ऑप्शन थोड़ा सा गलत हुआ है, यहाँ पर आघात करने से होना चाहिए। क्या होना चाहिए? आघात करने से। तो ढोलक में जो है ध्वनि उत्पन्न होती है आघात करने से, ऐसा ऑप्शन होना चाहिए। तो बच्चों राइट आंसर इसका आघात करने से होगा। ऑप्शन आप जो आपको दिया हो बता देना। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, डेसिबल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके मापन के लिए किया जाता है? तो डेसिबल जो है वो ध्वनि की तीव्रता मापती है, अर्थात ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए डेसिबल का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, मनुष्यों के लिए मानक ध्वनि स्तर है, यानी मनुष्य कितने डेसिबल तक की ध्वनि सुन सकता है? तो साठ डेसिबल होता है, इसका बी ऑप्शन बच्चों सही है। मनुष्य अपने कानों से साठ डेसिबल तक की ध्वनि को सुन सकता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, ध्वनि तीव्रता की डेसिबल में वह अधिकतम सीमा जिसके ऊपर व्यक्ति सुन नहीं सकता। तो ये बच्चों हो जाएगा पंचानवे डेसिबल, डी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? तापमान के बढ़ने से बढ़ता है, तापमान के घटने से बढ़ता है, तापमान पर आश्रित नहीं रहता है, या तापमान घटने से घटता है। तो वायु में ध्वनि का जो वेग है वो तापमान घटने से घटेगा। ठीक, डी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, वायु में ध्वनि का वेग है लगभग 330 मीटर प्रति सेकंड, यानी वायु में ध्वनि की चाल होती है 330 मीटर प्रति सेकंड। बाईस नंबर क्वेश्चन है, दो ध्वनियों को स्पष्टतः सुन जाने के लिए यह आवश्यक है कि उनके बीच न्यूनतम समय अंतराल हो। तो सुनने के लिए न्यूनतम समय अंतराल होना चाहिए जीरो पॉइंट वन सेकेंड का। इसका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है, जरूर आप इसको याद रखें। तेईस नंबर प्रश्न है, प्रतिध्वनि का कारण क्या है? ध्वनि का परावर्तन, ध्वनि का अपवर्तन, ध्वनि का टक्कर, इनमें से कोई नहीं। तो ध्वनि का परावर्तन होता है, इसीलिए हमको प्रतिध्वनि सुनाई देती है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, तरंग का कौन सा गुण तारत्व को निर्धारित करता है? तरंग दैर्ध्य, आयाम, आवृत्ति या आवर्तकाल। तो सही जवाब बच्चों है सी ऑप्शन, आवृत्ति। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्न में से किस ध्वनि का तारत्व अधिक है? तो किसका तारत्व अधिक होगा? गिटार, कार का हॉर्न, यहाँ पे हॉर्न होगा, शेर की दहाड़, इनमें से कोई नहीं। तो किसकी जो है ध्वनि का तारत्व अधिक होगा? तो गिटार की जो आवाज़ बच्चों होगी उसका तारत्व अधिक होगा, क्योंकि सबसे पतली ध्वनि यही होती है। क्वेश्चन नंबर 26 है, एक सामान्य दोलक की आवृत्ति 10 हर्ट्ज है, तब दोलक 4 सेकंड में कितने दोलन करेगा? अब ये भी क्वेश्चन बहुत ही सामान्य है और ये प्रश्न बच्चों 2013 और 2022 की परीक्षा में आया हुआ है, तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही सामान्य प्रश्न है। सामान्य दोलक की आवृत्ति 10 हर्ट्ज है। अब आवृत्ति की परिभाषा याद कीजिए आप। आवृत्ति की परिभाषा कहती है कि प्रति सेकंड किए गए दोलनों की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। तो एक सेकंड में किए गए दोलनों की संख्या आवृत्ति कहलाती है। तो इसका मतलब है कि ये दोलक की आवृत्ति 10 हर्ट्ज है, अर्थात एक सेकंड में 10 दोलन करता है। ठीक, तो 4 सेकंड में बता दीजिए कितना होगा। अब ये प्रति सेकंड हो गया ना दोलनों की संख्या, आवृत्ति का मतलब क्या है, प्रति सेकंड दोलनों की संख्या। तो 4 सेकंड में हो जाएगा चार दहम चालीस, तो राइट आंसर इसका बच्चों हो जाएगा 40 दोलन, अर्थात फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। 27 नंबर प्रश्न है, घड़ी में मिनट वाली सुई का आवर्तकाल क्या होगा? तो घड़ी वाली जो सुई, घड़ी की जो मिनट वाली सुई होती है वो एक चक्कर को पूरा करने में एक घंटे का टाइम लेती है। बी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। अगर इसी जगह आपसे पूछा जाए कि घड़ी में सेकंड वाली सुई का आवर्तकाल क्या होता है, तो एक मिनट होता है। इसके अलावा अगर ये पूछा जाए कि घंटे वाली सुई का आवर्तकाल क्या होता है, तो 12 घंटा आप लगाइएगा, क्योंकि जो सुई वाली घड़ी होती है उसमें 12 घंटे ही होते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 28 है, ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है गैस में, द्रव में, ठोस में या निर्वात में। 2015 का प्रश्न है और इसका राइट आंसर बच्चों हो जाएगा डी ऑप्शन, ठोस में सर्वाधिक ध्वनि की चाल होती है। 29 नंबर प्रश्न है, ध्वनि का वेग अधिकतम होता है। सेम प्रश्न पूछा गया लेकिन यहाँ पर उदाहरण दिया गया, वायु में, निर्वात में, पानी में या स्टील में। तो स्टील क्या है, ठोस है, और इसीलिए ठोस में सर्वाधिक जो है ध्वनि की चाल होती है। तो राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है। पराश्रव्य तरंगें जो होती हैं वो जो है आपका बीस हर्ट, बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाली होती हैं। तो इसका राइट आंसर बच्चों हो जाएगा डी ऑप्शन, बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 31 है, ध्वनि संचरण नहीं हो सकती है गैस में, द्रव में, निर्वात में या ठोस में। तो निर्वात में ध्वनि का संचरण नहीं हो सकता है, सी ऑप्शन सही है। और 2020 और 22 में प्रश्न पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न बच्चों है। 32 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ध्वनि परावर्तन का उदाहरण नहीं है? प्रतिध्वनि, अनुरणन, खिलौना टेलीफोन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा, ये 2023 में प्रश्न पूछा गया था और इसका बच्चों राइट आंसर है बी ऑप्शन अनुरणन। ठीक, ये जो बच्चों रहे बत्तीस प्रश्न जो ध्वनि चैप्टर से थे, और इसमें से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। साथ ही आप लोग डेली जो भी क्लासेज दी जा रही हैं उनको रेगुलर देखते रहिए, क्योंकि यही प्रश्न ऐसे हैं जो हर वर्ष बार-बार पूछे जाते हैं, थोड़ा बहुत चेंज करके यही प्रश्न आपके आते रहते हैं। तो इन प्रश्नों को याद करेंगे तो एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा। और जो भी प्रश्न आपको नहीं आता है उसको आप कॉपी पर ज़रूर नोट कर लें, ताकि जब पेपर का टाइम आए तो आप आसानी से जल्दी में जो है रिवाइज कर सकें। वैसे हमारे पास बहुत सारे वीडियो पड़े हुए हैं चैनल पर, जहां से आप रिवाइज कर सकते हैं, जिसमें हमने एक एक घंटे की क्लास करी है, मैराथन क्लास करी है, जिसमें हमने बहुत ही फास्ट तरीके से जो है रिवाइज कराया है, और आने वाले समय भी होगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और अच्छे से तैयारी करते रहें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।